Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज हम थोड़ा सा लेट आ गए हैं, एट पी एम पे आ गए हैं, बट जो Lecture है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज आपने इतना वेट किया है तो Lecture भी कुछ स्पेशल होने चाहिए। ओके, तो आज जो Lecture मैं बता दूं, इस Lecture के बाद आप ये मानो इस टॉपिक से आपको एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन जरूर आएगा और इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, ये मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। आप सोचोगे ऐसा कौन सा टॉपिक है? टॉपिक है major sea ports in India. Okay, हम सी पोर्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि इंडियन ज्योग्राफी का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। जैसे आपको पता होगा इंडिया में टोटल मेजर सी पोर्ट्स थर्टीन है, तो उसके रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। अब आप सोचो, आप थर्टीन सी पोर्ट्स पढ़िए या ये Lecture देखो, आपको क्वेश्चन बन जाएगा, मतलब इससे बाहर आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा। तो इस Lecture को एंड तक जरूर देखना, इसका आप समझ जाओगे क्वेश्चन किस तरह के आते हैं, आपको क्या-क्या चीज़ें याद करनी है, और इसके बाद आपको एक भी क्वेश्चन इस टॉपिक से बाहर नहीं आएगा। ये टॉपिक एग्जाम के लिए फेवरेट टॉपिक होता है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने लेके आ रहा हूं, that is which port in India, ठीक है, is a part of Kaladan multi modal project. ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट, आपने सुना होगा। इंडिया को, मेनलैंड इंडिया को नॉर्थ ईस्ट से कनेक्ट करने के लिए वाया म्यांमार, ओके, ये प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट। तो उसमें पूछा गया इंडिया का कौन सा पोर्ट जो है उसको कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं ये सारे पोर्ट। आई होप आपने कालादान प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ा होगा तो आप आंसर मार्क कर सकते हैं। इसका करेक्ट आंसर है कोलकाता पोर्ट, ओके, जिसको कनेक्ट करें। बाकी आप देख सकते हैं इसको किस तरह म्यांमार से जाकर हम कहाँ जा रहे हैं, that is at north east of India. अब मैं इसके बारे में बता दूं, इसका करेक्ट आंसर तो हो जाएगा option number A, but Kolkata port का नया नाम रख दिया गया है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है आपसे कि कोलकाता का नया नाम क्या रखा गया है। नया नाम रखा गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट, तो एक ये भी क्वेश्चन हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि इसमें से ओल्डेस्ट कौन सा है, तो वो बता देता हूं मैं। First port trust board in India जो एस्टैब्लिश हुआ था वो हुआ था कोलकाता पोर्ट इन 1870। तो याद रखिए ओल्डेस्ट पोर्ट भी आप कोलकाता पोर्ट को ही लगाएंगे क्योंकि आप देख रहे हैं 1870 में first port trust, port trust board in India establish हुआ था जो कि था कोलकाता पोर्ट 1870 में। तो ओल्डेस्ट पोर्ट में भी ना आंसर कोलकाता पोर्ट ही होगा, जिसका नाम अब क्या कर दिया गया है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट। तो ये आपको याद रखना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। ऐसे आप कहेंगे कितने क्वेश्चन है, 25 क्वेश्चन हैं। अगर आपने 25 क्वेश्चंस कर लिए, इसके बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, मैं गारंटी दे रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Jawaharlal Nehru port is located in, located, ये जवाहरलाल नेहरू पोर्ट कहां लोकेटेड है? आई होप ये इजी क्वेश्चन होगा और सब लोग आंसर भी दे पा रहे होंगे। सर इसका तो हमको पता है, हमने पढ़ा हुआ है, आपने इंडियन ज्योग्राफी में पढ़ाया हुआ है, करेक्ट आंसर है मुंबई पोर्ट, मुंबई में, मुंबई में लोकेटेड है। अब इसके बारे में थोड़ा सा बताया तो क्योंकि जरूरी थोड़ी ना सिर्फ यही क्वेश्चन है, बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज में भी हम पढ़ाते हैं। तो सबसे पहले बात, जो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है इसका पुराना नाम क्या था, याद रखिएगा नव शिवा। याद रखिए नव शिवा जो है इसका आपको नाम याद रखना है, नवा शिवा जो है that was the oldest name. Jawaharlal Nehru port का पुराना नाम जो था वो था नवा शिवा। पहली बात तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है। दूसरा, अगर आपसे पूछा है लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट कौन सा है इंडिया का, तो इसका करेक्ट आंसर आप लगाएंगे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, याद रखिएगा। एक ये भी क्वेश्चन हो सकता है।
थर्ड याद रखिएगा, ये स्टैब्लिश कब हुआ था? 1989 में बिल्ड हुआ था। ये ईयर तो नहीं पूछा जाएगा, बट ये वाला क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है कि लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट कौन सा है, तो आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, या तो इसका पुराना नाम भी आपसे पूछ सकते हैं, ओल्डेस्ट नेम, तो याद रखिएगा नवा शिवा। ओके, तो ये कुछ क्वेश्चन है, मैं कह रहा हूँ ना बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज में भी मैं चीजें बताता रहूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन में आते हैं। Which of the following is the busiest international sea port? सबसे बिजी सी पोर्ट इंडिया का कौन सा है? ऑप्शंस आपके सामने मुंबई है, कोलकाता, कोची, टूटीकोरिन, बट हम सीधे करेक्ट आंसर की ओर मूव करेंगे। इसका भी करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए है, दैट इज मुंबई, याद रखिएगा। तो जो मुंबई इंटरनेशनल सी पोर्ट है वो सबसे, क्या याद रखना आपको, बिजीएस्ट इंटरनेशनल सी पोर्ट है। तो ये एक अगेन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और अभी हमने डिस्कस किया मुंबई में कौन सा सी पोर्ट है, अभी कुछ देर पहले मैंने डिस्कस किया और आपको बताया भी, और इसका करेक्ट आंसर क्या था, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अब यहाँ कुछ सी पोर्ट्स लिखे हुए हैं और यहाँ लिखे हुए हैं स्टेट्स, ये भी एक पूछने का तरीका है। तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, ये स्टेट सी पोर्ट्स हैं और स्टेट्स हैं, जितने पता हो वो बताते हैं। बड़ा फेमस है काकीनाडा सी पोर्ट, अगर किसी को पता हो, अगर हिस्टोरिकल चीजें आपने पढ़ी हो, क्वेश्चन भी आया हुआ है यूपीएससी के एग्जाम में काकीनाडा सी पोर्ट के बारे में, जो कि आंध्र प्रदेश में है। तो सी का फोर है, सी का फोर मतलब ये दो ऑप्शंस में आ जाते हैं, ठीक है। टुटिकोरिन पोर्ट बहुत फेमस पोर्ट है, जो आपको पता होगा तमिलनाडु में, टी से टुटिकोरिन, टी से तमिलनाडु, तो डी का टू हो गया, डी का टू, चलिए इसमें अभी भी उसी ऑप्शन में हम डी में टू उसी में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ज्यादा अलेप्पी, याद रखिए अलीपेली, याद रखिए दैट इज एट केरल, तो वन बी का वन हो गया, बी का वन, तो ये आ गया correct answer C. So C is the correct answer, three one four two. तो ए का क्या है, बतकल पोर्ट का आंसर क्या है, कर्नाटका। तो देखिए इस तरह आप मैच कर सकते हैं और करेक्ट आंसर मार्क कर सकते हैं। ये भी अब देख रहे हैं स्टेट सर्विसेज में इस तरह के भी क्वेश्चंस आते हैं, बट इसमें एक दो पता होना तो आप मार्क कर सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने आपको मार्क करना बताया किस तरह हो सकता है आपको यहाँ पर कोई और पोर्ट्स के नाम लिख दे, तो ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, तो करेक्ट आंसर इसका सी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number fifth, oldest among the major ports in India, सबसे ओल्डेस्ट कौन सा है? अभी कुछ देर पहले मैंने आपको समझा रहा था मैं कि ओल्डेस्ट आए तो आंसर आप क्या लगा सकते हो। ऑप्शंस दिए गए हैं, आई थिंक बहुत लोग स्मार्ट होंगे, उन्होंने 1870 अभी कुछ देर पहले देखा, करेक्ट आंसर कोलकाता पोर्ट लगा रहे होंगे, बिल्कुल सही आंसर है। याद रखिएगा कोलकाता पोर्ट जिसका नाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट हो गया है, 1870 में आप देख रहे हैं कमीशन हुआ था। ओके, और ये भी याद रखना है कोलकाता पोर्ट एक लौता ओनली रिवर राइन पोर्ट है, ठीक है, हुगली रिवर पर है, याद रखिए only river line port in India is Kolkata port. ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, ओनली रिवर राइन, रिवर में बना हुआ पोर्ट कौन सा है, तो करेक्ट आंसर है कोलकाता पोर्ट, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, मेजर पोर्ट्स कितने हैं अभी at present, how many major ports are there. Options आपके सामने दिए गए हैं, ठीक है, आपको पता होना चाहिए 12 पोर्ट्स जो हैं वो गवर्नमेंट डायरेक्ट रेगुलेट कर रही है, ठीक है, और एक जो है वो पब्लिक कंपनी के फॉर्म में, मतलब कॉर्पोरेट पोर्ट है, बट वो मेजर पोर्ट में आता है। तो टोटल कितने हो गए, ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन। तो करेक्ट आंसर है C is the correct answer, ठीक है। तो बड़ा फैक्चुअल क्वेश्चन हो गया कि कितने मेजर पोर्ट्स हैं, आपको करेक्ट आंसर थर्टीन लगाना है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। World largest ship graveyard, ship graveyard मतलब जहां पर जो शिप्स होती है उनको तोड़ा जाता है, ठीक है, ग्रेवयार्ड मतलब तोड़ा जा रहा है, ऐसे शिप ब्रेकिंग आप याद कर सकते हो। तो कौन सी सबसे बड़ी name of the world largest ship graveyard है जो इंडिया में लोकेटेड है? आ, मैं आपको हिंट दे देता हूँ, वो गुजरात में है, ठीक है। और अगर आपने मूवीज़ वगैरह देखा होगा तो इस पोर्ट का नाम भी बहुत लिया जाता है। ये शिप ब्रेकिंग यार्ड है जिसका नाम है अलंग, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, अलंग सोशिया शिप ब्रेकिंग यार्ड। याद रखिएगा अलंग शिप यार्ड के नाम से बहुत फेमस है और यहाँ पर शिप्स को ब्रेक किया जाता है। तो वर्ल्ड की लार्जेस्ट शिप ब्रेकिंग याद रखिएगा यार्ड कहाँ पर है, ग्रेवयार्ड कहाँ पर है, दैट इज एट इंडिया, और मैंने आपको बता दिया that is at Gujarat. Okay, next question में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर एट, डीपेस्ट पोर्ट। सीधा क्वेश्चन आएगा, ये इजी क्वेश्चन है। डीपेस्ट पोर्ट बता दो कौन सा है, ठीक है। चार पोर्ट दिए गए हैं और आंसर डीपेस्ट पोर्ट देखते ही विशाखापट्टनम पोर्ट लगा देना, याद रखिएगा Visakhapatnam that is at Andhra Pradesh. तो विशाखापट्टनम पोर्ट जिसका दूसरे नाम से भी आ सकता है, याद रखिएगा गंगावरम, गंगावरम पोर्ट भी लिख सकते हैं या विशाखापट्टनम लिख सकते हैं, जो भी लिखें दोनों में से दोनों ही करेक्ट आंसर है। विशाखापट्टनम को ही गंगावरम सी पोर्ट कह रहे हैं, ठीक है। तो इनमें से जो भी ऑप्शन मेरे उसको आप मार्क कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number ninth, largest container port in India. सबसे बड़ा कंटेनर कहां आ सकता है, लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट कौन सा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, ठीक है। और लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट यहां पूछा, बट यहां ऑप्शन में देखिए मुंद्रा पोर्ट भी लिखा है। देखिए वैसे तो आंसर अगर आप देखेंगे, पुराने क्वेश्चंस देखेंगे तो उसमें आंसर ए दे देंगे, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट जो कि मुंबई में है, ठीक है। बट अभी मैं बताऊं अगर मुंद्रा ऑप्शन में है तो आंसर मुंद्रा होगा, क्योंकि मुंद्रा ने टेक ओवर कर लिया, it's a private port but इसने टेक ओवर कर लिया कि इसको जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को कंटेनर के मामले में, लार्जेस्ट कंटेनर के मामले में। आपको बता देता हूं यहां पर करेक्ट आंसर होगा मुंद्रा पोर्ट, क्योंकि ऑप्शन में है और मुंद्रा पोर्ट गुजरात में है, याद रखिएगा। देख मैं लिख भी रखा, रिसेंटली मुंद्रा पोर्ट ने ओवरटेक कर लिया है, जो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट था उससे हाईएस्ट कंटेनर गेटवे जो हो गया है वो हो गया है मुंद्रा पोर्ट, ठीक है। जरूर मुंद्रा पोर्ट एक प्राइवेट पोर्ट है और लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट है, ठीक है। और लार्जेस्ट कमर्शियल पोर्ट भी आपसे पूछा है, सबसे बड़ा commercial port, largest container port, तो आंसर मुंद्रा पोर्ट ही होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, मुंद्रा पोर्ट गुजरात में है। अगर मुंद्रा पोर्ट ऑप्शन नहीं होगा तो आप ऑप्शन नंबर ए लगा सकते हैं, ठीक है। तो जो लोग पुराने बुक्स देखेंगे तो उसमें कहीं कहीं ये ऑप्शन आंसर होगा, क्योंकि उस टाइम पे मुंद्रा पोर्ट था ही नहीं ऑप्शन में, तो आंसर मार्क नहीं किया था। But at present Mundra port is the correct answer, जो कि गुजरात में है। Okay, it's a private port, major port में नहीं है, it's a private port. Okay, चलिए, which is the largest natural port in India? Deepest तो बता दिया विशाखापट्टनम, नेचुरल पोर्ट कौन सा है? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। देखिए मैं गलत ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा, इसमें आपको गलत ऑप्शन नहीं याद हो जाए। इसका करेक्ट आंसर है दैट इज मुंबई पोर्ट। तो लार्जेस्ट नेचुरल पोर्ट जो है उसका करेक्ट आंसर है मुंबई पोर्ट। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं।
India largest port by size and shipping traffic, size के मामले में भी और शिपिंग ट्रैफिक के मामले में भी कौन सा बड़ा पोर्ट है, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए, ठीक है। Kandla port, Jawaharlal Nehru port trust, या मुंबई पोर्ट या चेन्नई पोर्ट, ये चार ऑप्शंस हैं और करेक्ट आंसर इसका जो है that is Mumbai port is the correct answer, याद रखिएगा। सो मुंबई पोर्ट इसका करेक्ट आंसर है। Which is the India largest port by size and shipping traffic, तो आंसर है Mumbai port is the correct answer, ठीक है। याद रखिए मुंबई में दो पोर्ट है, एक जवाहरलाल नेहरू भी है, एक मुंबई भी है, तो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। When was the India's maritime university established? जिसको नहीं पता मैरीटाइम यूनिवर्सिटी में बता दूं, इसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है, Chennai that is at Tamil Nadu, ठीक है। कभी आपने विजिट किया होगा, अब ये ईयर आई थिंक बहुत लोगों को नहीं भी पता होगा, याद कर लो क्योंकि कभी कभी एग्जाम से क्वेश्चन भी पूछा था। करेक्ट आंसर है दैट इज 2008, 14 नवंबर 2008, ठीक है। 14 नवंबर आपको पता होगा चिल्ड्रंस डे के नाम से हम सेलिब्रेट करते हैं, वहां से आप याद कर सकते हो, ओके। चलिए, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है, that is at Chennai, okay. Next question में आते हैं। What was the first port built in India after independence 1947? जब देश आजाद हुआ 1947 में तो पहला पोर्ट इंडिया में कौन सा स्टैब्लिश किया गया था? मैं बताऊं, जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ, पाकिस्तान चला गया, तो हमारा एक बहुत मेजर पोर्ट कराची पोर्ट जो था वो इंडिया से अलग हो गया, जिसकी वजह से हमको तुरंत ही गुजरात में एक पोर्ट बनाना पड़ा, क्योंकि कराची एक मेजर पोर्ट था जो इंडिया से अलग हो गया था और जिसका नाम था कांडला पोर्ट। और कांडला पोर्ट कहाँ पर है? That is at Gujarat. और आपको याद रखना है ये पोर्ट तुरंत हमने आफ्टर इंडिपेंडेंस, आप कह सकते हैं नाइनटीन फिफ्टीज़ के टाइम पर हमने कांडला पोर्ट को स्टैब्लिश किया, तो यहाँ पर ये पॉइंट लिखा भी हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Which port in India was earlier known as Madras port? किस पोर्ट का पहला नाम, पुराना नाम मद्रास पोर्ट के नाम से फेमस था, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने, चेन्नई था, कोचिन था, कांडला, मुंबई, कौन सा ऐसा पोर्ट था जिसका नाम पहले मद्रास पोर्ट था? अब मद्रास तो मैं आपको बताऊं कहां पर होगा, ऑफकोर्स तमिलनाडु में। तमिलनाडु मतलब एट प्रेजेंट उसका नाम क्या होगा, दैट इज चेन्नई पोर्ट। तो correct answer that is option number A. कुछ कुछ ऐसे इजी क्वेश्चन भी होते हैं बट आ जाते हैं और कंफ्यूज कर जाते हैं हमको, ओके। नेक्स्ट है which is the largest ship building and maintenance facility in India. ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, पूछा जाता है कि शिप बिल्डिंग और मेंटेनेंस फैसिलिटी में लार्जेस्ट कौन सा है, ठीक है। ऑप्शन है कोचिन है, ठीक है, आपके गार्डन हिंदुस्तान, ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं। ये ऑप्शन देखते ही करेक्ट आंसर जो आपको लगाना है, जहां पर शिप बिल्डिंग होता है, मेंटेनेंस होता है, that is Cochin shipyard limited. बिना सोचे समझे ऑप्शन नंबर ए मार्क कर देना। ये भी बहुत फेमस क्वेश्चन है, मैंने बता रहा हूं आपको, मेरे इस 25 क्वेश्चंस में से ही एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ये 25 याद करके चले जाना, आपको आंसर बन जाएंगे। तो correct answer that is option number A, Cochin shipyard, ठीक है। अभी मैंने बताया आपको 13 Ports है मेजर, जिनसे एक कॉर्पोरेट पोर्ट है। तो यही पूछा गया है कौन सा first, which port in India was the first to be establish as corporate port, कौन सा कॉर्पोरेट पोर्ट की तरफ फर्स्ट स्टैब्लिश हुआ था। ऑप्शंस आपको बताना, ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं, फर्स्ट पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर आई होप सबको पता होगा, yes the port is at Tamil Nadu, जिसका नाम है इन्नोर पोर्ट, और इसका पुराना नाम जो है देखिएगा कामाराजा पोर्ट, याद है कामाराजा पोर्ट जो इसका ओल्डेस्ट नेम है। तो हो सकता है ये ऑप्शन में रहे, हो सकता है ये ऑप्शन में रहे, जो भी ऑप्शन में रहे आपको मार्क कर देना है। तो correct answer that is option number A. Okay, next, What is the primary item Visakhapatnam port जो डीपेस्ट पोर्ट है इंडिया का, उसे प्राइमरी आइटम कौन सा एक्सपोर्ट किया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, कौन सा आइटम एक्सपोर्ट किया जाता है, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, आयरन है, कोल है, पेट्रोलियम है, केमिकल है, कौन सी चीज? तो इसका करेक्ट आंसर याद रखिएगा आयरन ओर। तो याद रखिए which is the primary item जो एक्सपोर्ट किया जाता है विशाखापट्टनम पोर्ट से, दैट इज आयरन ओर। तो ये भी बहुत फेमस क्वेश्चन रहा है। Okay, next question number 18, which port in India is the deepest and landlocked and protected port? आप कहेंगे सर डीपेस्ट पोर्ट, अभी कुछ देर पहले क्वेश्चन पूछा था, बस घुमा के पूछ लिया, यहाँ पर क्या बोल दिया, deepest landlocked and protected port, ऐसा ऑप्शन दे दिया। हिलना नहीं है, आंसर वही मार्क करना है, that is a Visakhapatnam port. ऐसे क्वेश्चन आए तो कंफ्यूज नहीं होना है कि यार क्या पूछ लिया, डीपेस्ट दिखे करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए ही लगाना है, that is Visakhapatnam port. Okay, next, Adani group ने रिसेंटली एक को एक टेंडर बैक किया है जिसका नाम है, जिस पोर्ट का नाम है ताज, ताजपुर डीप सी पोर्ट। याद रखिए ता, Tajpur sorry Tajpur deep sea port जो कि बे ऑफ बंगाल के साइड लोकेटेड है। पूछा गया ताजपुर पोर्ट जो है ये किस स्टेट में लोकेटेड है, जिसका टेंडर याद रखिएगा आज अदानी ग्रुप के पास है। अब ये कौन सा है ताजपुर सी पोर्ट, ये भी न्यूज़ में है, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, ठीक है। और ममता दीदी का जो शहर है आपको पता होगा, दैट इज वेस्ट बंगाल, जो स्टेट है वेस्ट बंगाल, तो correct answer option B that is West Bengal. तो याद रखिएगा ताजपुर डीप सी पोर्ट जो है वो कहाँ लोकेटेड है, that is at West Bengal. Okay, next question है, याद रखिएगा पनाम्बुर पोर्ट पूछा जाएगा, पनाम्बुर पोर्ट कहाँ लोकेटेड है। अब कुछ देखिए अदर पोर्ट्स की भी डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे भी आ जाते हैं, मैंने देखे हैं, क्योंकि पनाम्बुर सी पोर्ट पूछ लेंगे आपसे किस स्टेट में लोकेटेड है। ये सारे ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं, ठीक है। जो करेक्ट आंसर है that is option number C Karnataka. तो याद रखिएगा Panambur port is located in Karnataka. तो ऐसे भी क्वेश्चंस कहीं कहीं देखे आते हैं कि आपको डायरेक्ट पूछेंगे, जैसे पूछ लिया मैंने पूछ लिया पर वर्धवन पोर्ट, वर्धवन पोर्ट कहाँ पर लोकेटेड है। तो ऐसे मेजर पोर्ट नहीं पूछेंगे आपसे, कुछ अदर पोर्ट्स भी पूछ सकते हैं। इसलिए मैं जो अदर मेजर मेजर जैसे मुंद्रा हो गया, वर्धवन हो गए, वो मैं आपको ऑलरेडी बता दे रहा हूँ, इन्हीं में से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो वर्धवन पोर्ट पूछे तो करेक्ट आंसर महाराष्ट्र आप लगा देना, तो C is the correct answer, that is Maharashtra. Okay, आगे बढ़ते हैं 22, which Indian port has its own railway connection? ऐसा एयरपोर्ट, ऐसा सी पोर्ट जिसका खुद का रेलवे कनेक्शन भी है। ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, मैं रटवाई दे रहा हूं आपको। करेक्ट आंसर है मुंबई पोर्ट। मुंबई पोर्ट आपको याद रखना है, खुद का इसके पास क्या है, दैट इज रेलवे कनेक्शन है। ओके, चलिए आगे, किसको हम क्वीन ऑफ अरेबियन सी कहते हैं, किस पोर्ट को हम कहते हैं queen of Arabian sea? This is also very famous question, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने मैं आपको बता दूं, अगर आप जहां पे शिप बिल्ड हो रहा था, याद रखिए बिल्डिंग हो रही थी, अभी मैंने कोची शिपयार्ड बताया, उसी को हम कहते हैं क्वीन ऑफ अरेबियन सी। तो correct answer option number C, that is Kochi port, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन में आते हैं, that is which of the following statement are correct. कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी बड़े एग्जाम जैसे यूपीएससी एग्जाम से पूछ लिए जाते हैं। दो ऑप्शंस दिए गए हैं। Krishnapatnam port is at west coast port. West coast port मतलब ये ईस्ट कोस्ट है, ये आपका, ये वेस्ट कोस्ट है, ठीक है। तो जिसको नहीं पता है कृष्णपट्टनम पोर्ट जो कि आंध्र प्रदेश में है, और आंध्र प्रदेश आपको ही पता होगा ईस्ट साइड में है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट हो गया wrong. Vijayanagar empire Shri Krishna Devaraya used to operate it, बिल्कुल सही है, तभी तो इसका नाम कृष्णपट्टनम पोर्ट रखा गया था, क्योंकि कृष्ण देवराय इसको ऑपरेट करते थे। तो C is the, B is the correct answer. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा that is only two is the करेक्ट आंसर, ठीक है। डिटेल्स आप यहाँ पर पढ़ सकते हो, मैंने बताया कृष्णपट्टनम पोर्ट जो है वो आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है, नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। Last question, consider the following statement. देखो मैं बता रहा हूँ लास्ट दो क्वेश्चन में थोड़े से लेवल हाई कर दिए कि क्वेश्चन इस तरह भी फ्रेम किए जाते हैं, जैसे कि लिखा maritime transport is to be administered only by central government, सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट इसको एडमिनिस्टर्ड करती है मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट को, ठीक है। तो मैं बता दूं मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट जो है उसमें Major Ports भी हैं, माइनर पोर्ट्स भी हैं, ठीक है। Major Ports तो ठीक है सेंट्रल गवर्नमेंट रेगुलेट एडमिनिस्टर कर रही है, बट माइनर पोर्ट्स जो होते हैं, जो कोस्टल स्टेट्स हैं वो ही रेगुलेट करते हैं। तो हम ये नहीं कह सकते only by central government, central government and state government. तो ऐसा क्योंकि मैंने बताया माइनर पोर्ट्स तो स्टेट गवर्नमेंट रेगुलेट कर रही है, तो ऑप्शन वन हो गया रॉन्ग। ओके, सेकेंड पढ़ते हैं, all major ports are governed by are are government administered. Major ports अभी मैंने बताया बारह जो पोर्ट हैं वो तो गवर्नमेंट एडमिनिस्टर्ड हैं, बट एक जो है मेजर पोर्ट इन्नोर पोर्ट जो अभी डिस्कस कर रहे थे, क्या वो गवर्नमेंट एडमिनिस्टर्ड नहीं, वो एक कॉर्पोरेट पोर्ट है, ठीक है, एक पब्लिक कंपनी है वो, ठीक है। तो ये इसका ऑल मेजर नहीं होगा क्योंकि ट्वेल्व ही ऐसे हैं जो गवर्नमेंट एडमिनिस्टर कर रही है, तो ये भी स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। जल्दबाजी में इसको मार्क नहीं कर देना गलत, इसलिए मैं बता रहा हूँ, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा that is none. Okay, so ये वे था। कभी कभी देखो मैंने आपको डायरेक्ट क्वेश्चन भी बताए आते हैं, कभी कभी ऐसे स्टेटमेंट्स बना लिए आते हैं, बट इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। आर्टिफिशियल, डीपेस्ट, रिवर राइन, ऐसे ही क्वेश्चन आ रहे हैं और वो मैंने आपको सारे बता दिए हैं। ओके, आई होप आपको ये सारे जो क्वेश्चंस मैंने बताए हैं वो आपको क्लियर हो गए होंगे और इसी से टॉपिक आपको मिलेगा। टाइम वेस्ट ना करते हुए हमने सारे twenty five, twenty five question discuss कर लिए हैं। इन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को एक बार देख के चले जाना। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही हर टॉपिक के मैं क्वेश्चंस करा दूं और जिससे क्या हो आपको वो टॉपिक करके चले जाओ, क्वेश्चन भी समझ में आया किस तरह आ रहा है और आप वहां पर मार्क भी कर दो, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए इस वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना पड़ेगा सर यही वे है, आप ऐसे ही हमारे सारे सब्जेक्ट्स के MCQ करा दिए तो हमारा सारा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। उसके लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे आप, तभी हम ऐसे क्वेश्चंस बनाएंगे। तो कमेंट बॉक्स ओपन, आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। PDF आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। ये इनिशिएटिव पसंद आ रहा है, आप हमें कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो ये हमारा क्यूआर कोड है, पेटीएम, फोन पे, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। अगर आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, ये एक वॉलंटरली कंट्रीब्यूशन है, तो लोग कमेंट ना करें कि क्यों कंट्रीब्यूट करना है, नहीं करो, नहीं करना है तो कोई बात नहीं, जिसकी हेल्प हो रही है, कुछ बेनिफिट हो रहा है तो आप चाहें तो कर सकते हैं चैनल की ग्रोथ के लिए। ओके, याद रखिएगा, अगर आपने यहाँ तक Lecture देख लिया इसका मतलब आप बड़े सीरियस स्टूडेंट हैं और आपका एग्जाम क्रैक हो रहा है, क्योंकि आप अगले जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ हर सब्जेक्ट के, फोर्टीन बुकलेट्स हैं, देखिए सारी एक एक करके बता दूं। जैसे ये सारी Handwritten Notes हैं, ये बायोलॉजी की है, मैं आपको थोड़ा सा दिखा भी देता हूँ। ये सारे Handwritten बुकलेट्स हैं, इनको आप ऑर्डर कर सकते हो, घर में आपके कोरियर के थ्रू पहुंच जाएंगी। इन नोट्स के मिलने के बाद याद रखिएगा, ठीक है, आपका कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं है जो नहीं निकलेगा, सारे एग्जाम्स निकलेंगे, Current Affairs से लेके सारी बुकलेट्स टोटली अपडेटेड। अपडेटेड तो आप चैनल का नाम ही है, तो हर चीज़ अपडेट रहती है, चाहे वो स्टैटिक जीके हो, वो आर्ट एंड कल्चर हो, वो इंडियन पॉलिटी हो, वो एंशिएंट हिस्ट्री हो, सारी बुकलेट्स अवेलेबल हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से। आप सोचें सर कितनी बुकलेट है टोटल? टोटल बुकलेट है 14, ठीक है। ज्योग्राफी हो, ठीक है, आप Indian geography, physical world, history, ancient medieval, computer, सारी economics, everything is available, environment, ठीक है। इसको, इसका सैंपल देखना है मुझे व्हाट्सएप करो, नंबर मेंशन है, डायरेक्टली बाय करना है एप्लीकेशन से आप बाय कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, ठीक है। एक बात और याद रखिएगा, अगर आपको हमारे एप्लीकेशन से बाय करते हो तो एप्लीकेशन का नाम है देवाशीष क्लासेस, ये नाम लिखा हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाकर आप क्लासेस भी, आपको याद रखना है, आप क्लासेस भी बाय कर सकते हो। तो क्लासेस के साथ आप एप्लीकेशन, सॉरी क्लासेस के साथ आप नोट्स दोनों ही आपको मिल जाएगा कॉम्बो में, और क्लासेस लाइफ टाइम फ्री दूंगा जब तक सिलेक्शन नहीं हो जाता, ठीक है। उसमें सारे सब्जेक्ट्स की क्लासेस आपको अवेलेबल हो जाएंगी। तो एक बार एप्लीकेशन को विजिट करिए आप, ठीक है। यूपीएससी की प्रिपरेशन करो, स्टेट सर्विसेज की प्रिपरेशन करो, एक बार ऐप को जरूर डाउनलोड करो, वहां पर आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। हमारे सारे लेक्चर्स जो हैं वहां पर अवेलेबल हैं सब्जेक्ट वाइज, ओके। तो यहाँ पर हमारा लेक्चर जो है वो कंप्लीट होता है। आई होप आपको ये 25 क्वेश्चंस इस टॉपिक के समझ में आए होंगे। ऐसे ही टॉपिक्स और भी चाहिए तो करना क्या है, करना कुछ नहीं है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना है कि आप चाहते हैं कि मैं हर टॉपिक के ऐसे ही क्वेश्चंस करा दूं और ऐसे क्वेश्चन करा दूं जिससे एक भी क्वेश्चन बाहर ना आए, ठीक है। तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइए। और वीडियो पसंद आया हो, कम टाइम में आपने ज़्यादा सीखा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई डाउट क्वेरी है वो भी आप हमको बता सकते हैं, पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में आपको अवेलेबल हो जाएगी। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।